नमस्कार साथियों, प्रस्तुत है विद्यालय प्रबंध समिति बैठक माह जुलाई 2024 का अभिलेखीकरण। सबसे पहले बैठक का विषय S.M.C मासिक बैठक एजेंडा और एजेंडा की तिथि एक सात दो हज़ार चौबीस दिन सोमवार। अब आगे देखिए, इसमें प्रस्तावना और कार्य योजना जो दी गई है, सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए। और साथियों, इस अभिलेखीकरण की PDF लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। प्रस्तावना में सेवा में विद्यालय प्रबंध समिति अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सदस्यगण, ग्राम प्रधान एवं अभिभावकगण, आप सभी को सादर अवगत कराना है कि दिनांक तीन सात दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार को समय साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक विद्यालय प्रबंध समिति की मासिक बैठक का आयोजन विद्यालय परिसर में किया जाएगा। अतः आप सभी लोगों की उपस्थिति प्रार्थनीय है। ससमय प्रतिभाग करने का कष्ट करें। धन्यवाद। सूचना का माध्यम मोबाइल फ़ोन द्वारा, बच्चों द्वारा, रसोईया द्वारा और स्वयं संपर्क द्वारा। बैठक के प्रमुख निम्न एजेंडा बिंदुओं पर आवश्यक चर्चा होनी है, जिसमें कि सबसे पहला है डायरिया नियंत्रण अभियान पर चर्चा और दूसरा है जल शक्ति अभियान पर चर्चा और इसी में जल शक्ति अभियान पर चर्चा और इसी में देखिए तीसरा है वृक्षारोपण पर चर्चा और चौथा है नवीन नामांकन पर चर्चा और पांचवा है डीबीटी पर चर्चा और सातवां है परिवार सर्वेक्षण पर चर्चा। अब देखिए जो बैठक का कार्यव्रत है उसको कैसे। महानिदेशक स्कूल शिक्षा के आदेश के क्रम में आज दिनांक तीन सात दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार को विद्यालय परिसर में विद्यालय प्रबंध समिति के अध्यक्ष श्री या श्रीमती जो भी हैं उनका नाम लिखा जाएगा की अध्यक्षता में विद्यालय प्रबंध समिति की बैठक आहूत की गई। नियम के अनुसार बैठक का कोरम पूरा है। आज की बैठक में पूर्व बैठक की समीक्षा की गई और एजेंडा पढ़कर सुनाया गया एवं विद्यालय में निम्न एजेंडा बिंदुओं पर विस्तृत चर्चा की गई। डायरिया नियंत्रण अभियान पर चर्चा दिनांक एक जुलाई से 31 अगस्त 2024 तक डायरिया नियंत्रण अभियान चलेगा। अभियान की अवधि में विद्यालय में अग्रलिखित गतिविधियां आयोजित की जानी हैं।
जैसे कि सबसे पहले शौचालय साफ सुथरा रखें, शौचालय की आदत डालें, खुले में शौच ना जाएं, बच्चों को भोजन से पूर्व एवं भोज शौच के बाद साबुन से हाथ धोने को प्रेरित करें। और तीसरा है व्यक्तिगत साफ सफाई एवं महत्व के बारे में बताया जाए। चौथा है आशा ए एन एम के सहयोग से बच्चों को ओ आर एस का घोल बनाना सिखाएं तथा उसके प्रयोग की विधि बताएं। और पांचवा है डायरिया के विषय में बच्चों से चर्चा करें। और छठा है उल्टी और दस्त होने पर नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र को सूचित करें। तो ये डायरिया नियंत्रण अभियान पर जो गतिविधियाँ करानी हैं, जिनके जो जिससे जिनके माध्यम से लोगों को जागरूक करना है, तो यहाँ पर ये छह बिंदु लिखे हुए हैं। दूसरा है जल शक्ति अभियान पर चर्चा। स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा दिनांक सात जून 2024 से विद्यालयों में जल शक्ति अभियान के अंतर्गत कैच द रन मुहिम 2024 को जन आंदोलन के रूप में आयोजित किए जाने का आह्वान किया गया है। मानव जीवन के लिए भूजल अत्यंत महत्वपूर्ण है, परंतु भूजल के अत्यंत दोहन के कारण भूजल जल का स्तर निरंतर घटता जा रहा है। अतः यह अत्यंत आवश्यक है कि बारिश के पानी का संरक्षण किया जाए। जनमानस के माध्यम से जागरूकता अभियान के रूप में प्रचारित किया जाए। इस पर विस्तृत रूप से चर्चा की गई। और तीसरा, जर्जर विद्यालय भवन पर चर्चा। बरसात का मौसम है, यदि विद्यालय का कोई कक्षा कक्ष जर्जर है या उसकी छत से पानी टपक रहा है, इसकी लिखित सूचना विभाग को दी जाए तथा उस पर जर्जर कमरे में बच्चों को न बैठाया जाए। छतों की साफ सफाई भी रखी जाए तथा छतों के बरसाती पानी के निकास की सुविधा की जाए। इस पर विस्तृत रूप से चर्चा की गई। चौथा बिंदु है वृक्षारोपण पर चर्चा। बरसात का समय है, यह पौधों को लगाने का सबसे सही समय होता है। आज की बैठक में सभी अभिभावकों को जागरूक किया गया और बताया गया कि बढ़ते पर्यावरण प्रदूषण का इस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा और तापमान भी बहुत ज़्यादा रहा, जिससे हीट स्ट्रोक के कारण बहुत से लोग बीमार हुए और मर गए।
यदि इसी तरह से तापमान बढ़ता रहा तो आने वाले समय में भयावह स्थिति होगी। तापमान को नियंत्रण करने के लिए, पर्यावरण प्रदूषण को बचाने के लिए वृक्षों को अधिक से अधिक लगाने पर जोर दिया गया और आज की बैठक में बताया गया, कम से कम एक व्यक्ति दो पौधों को अवश्य लगाए और लगाने के बाद उसकी देखभाल करे। पांचवा बिंदु है नवीन नामांकन पर चर्चा। वर्तमान सत्र 2024-25 एक अप्रैल से प्रवेश प्रारंभ हो चुका है। विद्यालय में उन बच्चों का नामांकन हो जाए, बच्चे एक अप्रैल 2024 को छः वर्ष पूरी करेंगे। यदि बच्चा छः साल से कम है तो उसे बाल वाटिका में भेजा जाएगा। अधिक से अधिक नामांकन हो, कोई भी बच्चा नामांकन से वंचित न रहे। स्कूल चलो अभियान जागरूकता रैली निकालकर बच्चों को स्कूल में नामांकन कराएं। इस पर बैठक में विस्तृत चर्चा की गई। और छठा है डीबीटी। सत्र 2024-25 के लिए यूनिफॉर्म, स्वेटर, स्कूल बैग, जूता, मोजा व स्टेशनरी के लिए दी जाने वाली डीबीटी की तैयारी भी विभाग ने समय से पूरा करने का निर्देश दिए हैं। महानिदेशक स्कूल शिक्षा के निर्देशानुसार यदि माता पिता में से कोई जीवित न हो तो किसी रिश्तेदार का आधार प्रमाणित किया जाए। पोर्टल पर अपलोड डाटा को बीईओ सत्यापित करेंगे। अभिभावकों के आधार से जुड़े बैंक खाते और मोबाइल नंबर की भी जांच करने के निर्देश दिए गए। जिन बच्चों का आधार नहीं बने हैं उनके माता पिता से आधार बनवाने को कहा गया। डीबीटी के तहत सभी अभिभावकों के खाते में बारह सौ रुपये की धनराशि अतिशीघ्र शासन द्वारा खातों में भेजी जानी है। जिन बच्चों के आधार कार्ड नहीं बने हैं, प्राथमिकता के आधार पर उनके आधार कार्ड बनवा लें ताकि उनको डीबीटी का लाभ मिल सके। और सातवां बिंदु है परिवार सर्वेक्षण पर चर्चा। शारदा कार्यक्रम के अंतर्गत शैक्षिक सत्र 2024-25 में छः से चौदह वर्ष के आउट ऑफ स्कूल बच्चों का चिन्हांकन एवं आयु संगत कक्षा में नामांकन हेतु परिवार सर्वेक्षण कर्मियों द्वारा घर घर जाकर परिवार सर्वेक्षण के माध्यम से चिन्हित किया जाना है। प्रथम चरण में परिवार सर्वेक्षण दिनांक 17 जून 2024 से 16 जुलाई 2024 तक की अवधि में किया जाना है।
द्वितीय चरण में सर्वे दिनांक 1 अगस्त 2024 से 31 अगस्त 2024 की अवधि में संपन्न किया जाना है। परिवार सर्वेक्षण के प्रपत्र विद्यालय में सुरक्षित रखे जाने हैं। प्रथम चरण के परिवार सर्वेक्षण प्रपत्रों के विवरण को दिनांक 31 जुलाई 2024 तक तथा दूसरे चरण के प्रपत्रों को विद्यालय विवरण दिनांक 15 नौ 2024 तक प्रेरणा पोर्टल के परिवार सर्वेक्षण डीसीएफ पर प्रधानाध्यापक द्वारा अपलोड किया जाएगा। विद्यालय स्तर से जो भी कार्मिक परिवार सर्वेक्षण हेतु आप सभी लोगों के घर जाएं तो कृपया उनको सहयोग करें या उनका सहयोग करते हुए सही जानकारी देकर परिवार सर्वेक्षण अभियान को सफल बनाएं। अन्य बिंदुओं पर भी चर्चा हुई, जैसे समर्थ योजना, बच्चों की उपस्थिति एवं ठहराव पर चर्चा, नामांकन व मिड डे मील में मेन्यू के अनुसार भोजन की समीक्षा आदि पर चर्चा की गई। इसके साथ ही बच्चों के उज्जवल भविष्य की कामना कामनाओं के साथ आज की बैठक में उपस्थित हुए सभी बच्चों के माता पिता अभिभावकों को धन्यवाद ज्ञापित कर माह की अगली बैठक हेतु पुनः बैठक में उपस्थित रहने का आग्रह कर आज की बैठक की कार्रवाई समापन किया गया। धन्यवाद।